Hello guys welcome to news update please channel subscribe कर लेना। गाइस बिग बॉस थर्टीन के रनर अप asim Riaz अपने चलते लाइव कॉन्सर्ट में sidharth का नाम लेते हैं। और मैं वो वर्ड्स बोल भी नहीं सकती, इस तरह से गाली देकर वो पूरे सेंटेंस कहते हैं। अब क्या ही कहें, लाइव कॉन्सर्ट है, क्या sidharth का नाम लेना ज़रूरी था? क्या कहा इन्होंने, पूरी बात बताऊंगी और क्यों कहा। shehnaaz का भी तो प्रोजेक्ट आ रहा है ना, उनकी भी तो ट्रोलिंग होनी चाहिए। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखकर ये ब-, काम किया गया है, ऐसा फैंस का कहना है। पूरी बात बताऊंगी, प्लीज़ पूरा वीडियो देखिए। गाइस, आपने पहले भी देखा है, इनका कोई भी, कोई भी इंटरव्यू sidharth के नाम के बिना पूरा होता ही नहीं है। और ये खासकर तब होता है जब इनका कोई प्रोजेक्ट आने वाला होता है। लास्ट टाइम इन्होंने इतना रोया इंटरव्यू में, इतना रोया, मैं डिज़र्विंग था, ऑनलाइन मतलब लाइव वोटिंग कराई गई, मुझे हराने के लिए वो लाइव वोटिंग की गई थी, पंद्रह मिनट के लिए खुलवाई गई थी क्योंकि मैं विनर बन रहा था, सब मुझे विनर मानते हैं, मैं डिज़र्विंग था, मैंने ये किया शो के लिए, ये किया। शो के मेकर्स को ही उल्टा सीधा बोल रहे थे, साथ में sidharth को भी। भाई वैसे तो आप कह रहे हो sidharth मेरे सपने में आया था, ये वो, वैसे आप जब सामने वाले को ये बता रहे हो कि तुम डिज़र्विंग हो, तो फिर सामने वाला तो नॉन डिजर्विंग था ना, चैनल की वजह से जीत गया। तो ये उनका हमेशा का काम है, वो ये करते रहते हैं। और जब भी कोई shehnaaz का प्रोजेक्ट वगैरह आना होता है तो आप देखते ही हैं मीडिया में जाके कुछ बोल देना या कुछ भी इस तरह से, वो इस तरह से पंगे करवाते रहते हैं। अब बात क्या होती है, उनका लाइव कॉन्सर्ट चल रहा था। अभी देखिए बिग बॉस ओटीटी आके गया है, हर कोई अंदर sidharth का नाम ले रहा था, shehnaaz का नाम ले रहा था, बाहर आके इंटरव्यूज़ आ रहे हैं, बहुत लोगों ने sidnaaz से कंपेयर किया, sidharth का नाम लिया गया, shehnaaz का नाम लिया गया, लेकिन किसी ने भी आसिम का नाम नहीं लिया। हाँ, आसिम का नाम एक आध जगह लिया गया कि हमें अच्छा लगता था जब वो इस तरह से लड़ता था, बस वहाँ एक आध जगह, बाकी इंटरव्यूज़ में किसी के में आसिम का नाम नहीं आ रहा है। तो ये भी एक अलग ही दुख होता है लोगों का। आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, समझ सकते हैं तो। नो, ये वर्ड पढ़िए, बड़ी कैंट टेक my space. हाँ, तो ये कहते हैं कि कोई भी, कोई भी मेरा और sidharth की जगह नहीं ले सकता है, कोई भी और मे-, कोई भी मेरी और sidharth की जगह नहीं ले सकता, कोई भी मेरे जैसा नहीं हो सकता है और sidharth जैसा नहीं हो सकता है। भाई sidharth जैसा तो कोई हो ही नहीं सकता है। बिग बॉस के फिनाले में आकर shehnaaz ने कह दिया था किंग एक ही था, एक ही है और एक ही रहेगा, और सब एग्री भी करते हैं। कोई कंपेयर तक नहीं करना चाहता। कुछ फैंस होते हैं वो तो दूसरे फैंडम के होते हैं जो मतलब दूसरे के आइडल को ऐसे ना कि फिर ट्रोलिंग होगी, इस वजह से वो कंपेयर वम्पेयर करके दिखाते हैं। अदरवाइज sidharth से कोई कंपेयर नहीं करना चाहता कि हाँ हम sidharth से आगे हैं, ना कोई रखना चाहता। सबको पता है उस इंसान ने जैसे खेल जिया है ना, उसके जैसा कोई हो ही नहीं सकता। अब जैसे ही इन्होंने ये नाम लिया तो देखिए क्लिप आ गई ना, सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, ट्विटर पर भी वायरल हो गई। इससे पहले आपको पता चलता कि उनका कोई कॉन्सर्ट हुआ था, वो कुछ कह रहे थे कि मेरी जगह कोई नहीं ले सकता, कोई नहीं पूछता। दूसरी बात, अब बहुत सारे sidharth के फैंस जाके इनको कहेंगे कि हाँ भाई ये ट्रिब्यूट दे रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, sidharth के सच्चे दोस्त हैं। और साथ में shehnaaz की ट्रोलिंग भी शुरू हो जाएगी, क्योंकि आप जानते ही हैं दिन ही ऐसा आ रहा है कि हर कोई इमोशनल होगा और उस इमोशनल जो कंडीशन है फैंस की उसका यूज़ किस तरह से किया जाता है वो उन्होंने किया, क्योंकि बहुत सारे फैंस ने ये डिकोडिंग किया। ये मेरा मानना नहीं है, आप जाके ट्वीट्स पढ़ सकते हैं लोगों के, ना ही मेरी ये पर्सनल राय है। जो जो लोग समझ रहे हैं वो बोल रहे हैं कि एकदम से जैसे ही ये दिन आने वाला होता है 2 सितंबर, ये कुछ ना कुछ ऐसा करते हैं। पहले shehnaaz एक पार्टी में चली गई थी, कौशल की जो शादी थी वहाँ डांस वांस कर लिया था तो वीडियो डाल दिया था, मतलब ट्वीट कर दिया था। उसके बाद shehnaaz का कोई प्रोजेक्ट आया तो भी वहाँ जाके कुछ बोल दिया था। तो ये सब चीज़ें वो करते रहते हैं। अब फैंस का ऐसा ही मानना है। आप लोगों की क्या राय है कमेंट करना और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें लेटेस्ट अपडेट के लिए। Thank you guys.